हलो फ्रेंट नमस्कार जैसे कि आप लोग देख़ा रहे हूं जो भाई सामने खड़े हुए हैं आज उनका ससी जीडी का फिजिकल था तो अभी फिजिकल देखे आ रहे हैं इनसे बात करेंगे क्या रहा सिस्टम क्या था कितना रेलिंग थी क्या दिक्कत क्या परसाने हुआ एक की सिस्टम बताएंगे अभी जो बच्चे बच्चे हैं उनके लिए भी इसमेंस देंगे तो आप बताएए सूरुस लेकर किलाश्ट तक क्या कैसे क्या हुआ आपका फिजिकल के साथ में जो एक्चुली जो एससी जीडी का फिजिकल है वो साड़े चार वजे इंट्री तो इस रणिंग के लिए यह है कि यहां फोजी लोग हमको यह बता रहे थे कि जो रुकनी राय जो कंटीनू रणिंग कर रहा है उसकी रणिंग कंप्लीट हो जा रही है और जो फिजिकल है वो 15 मई तक चलेंगे और आने आने वालों के लिए मैं यही कहना चाहँगा कि जो है कि यूट्यूबर हम देखते हैं तो बोलते हैं कि मुल निवास लाना है और और चार फोटू लेकर आना है सिर्फ तीन चीज़े लेकर नहीं बाके बार कोछ नहीं लेकर आना है क्योंकि आप डोकुमेंट्स लेकर आ रहे हो तो हमको बाहर रोकना पड़ता है या किसी दर लेकर चार रहे हैं कैसे किया हो रहा है कैसे बना रहे हैं गोल क्यों कैसे दो चिप्ट यह पर चिवजफ आट बजह वजए और उसके बाद में आट वजब जो इसमें देखा जाए समन तौर पर फर्षट सिप्ट है उसमें बच्चे जाद जाद जोड़ नहीं जैसे आज ह तो यह प्रयास करें प्रियास करें जादे बेटर रहे तो बच्चे भागदवर में गिर भी रहे थे पर फिर गलत करने पर मार पीट हुआ जा रहा है आज हमारे बैच में दो बच्चे ऐसे वे ते उन्होंने का हुआ इस वजए से दो बच्चे गहरोस हो गए तो अभी भी ऑस्पीटल में एडमेट हैं तो सही होंगे तो मेरा यह सबसे रुकर्मेंट है कि आप कोई भी डोज नहीं लें हो सकता है आपकी रणिंग नहीं आ रही है तो यदा आपने कोई भी डोज ले ली तो पक्का आप रणिं करेंगे तो यह एक तरफ से साड़े तीन किलुमेटर है साड़े तीन किलुमेटर हमको टोकन मिल जाएगा उसके बाद में पंद्रस मीटर पर फनिशिक पॉन है आपका कहा पे था किस लोकेशन में था आपका फिजिकल था फापा मौव जंक्शन CRPF कैम जी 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 हाइट में चट रहे हैं और क्या-क्या अमलग जाल्दा गल्तिया कर जाएगा हाइट में आज हमारे 28 बच्चे आइट में तो आपको डिस्कॉलिए जी जी तो आपको क्या बोले कि इतने क्या चेश्ट के बारे मेरी मेरी हाइट बन सिमिटी बन है आपका सब कुछ हाइट हो गया आपको फिस्केल सारा में रणिंग सब्सक्राइट रटन पेपर हो मेरे 138 नंबर है 138 नंबर है और मेरा दिल्ली पुलस का उसमें भी टेस्ट क्वालिफई हो गया उसी फिजीकल हो गया है जी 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 और इस लाश्ट बार में फिजीकल तक महुंचा था फाइन मुल्डर पेपर तो अब तैरी कैसे कहा किसे उसके बारे में सक्राइट की क्यी ऐसे किम यह क्योंकि उसके लिए पढ़ी ती और जो रोजगार्वित अंकित बाड़ी शर नहीं उनका में लगाई वे थे और उसका टेस्ट भुक से लगाता रहा था उससे मेरा चीज फ्ली बार क्लिए हुआ और यह वी क्लिए हुआ तो काउन साब करा रहा इंटर्व यह वाला अटेम्ट इस जीडिवा रहा और नीज सेकंड अटेम्ट ता मेरा पश्ट टैम्ट में यह था कि मैं दो नम्मर से रह गया था फाइनल में आउट हो गया था और इसमें यह मेरे अच्छी माक्स है तो साइसी है यह से मिल जाए नमबर अब यह विए जनर्रल डिस्टिक हो गये तो यह अच्छा इस्टाप इससे थोड़ा था क्या है कि कॉंपटिशन है और असीस्टी को जो बैनिफेट है वो गाहां की जो लोग है इस बनने बनने तो जो गाहां में लोग रह रह रहा है यह स्टी के उनको इसका कोई कि अर्वी जैसे गूरूब यह जिसका तालिस है वह की जनरल कटेग्री है वह हो जा रहा है और जिसका और वी सी कटेग्री है उनका 960 नंबर भी नहीं हो पा रहा है जो जो रीजन है जो कुछ सी बैठे जो सब और बड़े लोग निकारी लोग वो अपने सिस्टम से अपन पर आप देखोगे जैसे यह 700 वेकंसी है तो उसमें 400-500 वेकंसी ऐसी होगी बहुँ बच्चे आइस बनेंगे जिनके माता प्यता कोई आइस है लेकर उनको हाइलाइट नहीं किया जाता है जैसे कोई किसान का बच्चा बन गाइस तो उसको हाइलाइट किया ता कि लोग यह सम अच्छे चल रही है तो इसको ज़रूर कम को सकते हैं अज हमारे बच्चे आज लगवाग एक सबीस बच्चे थे नहीं नहीं आये तो उसका रीजन यह हो सकता है कि उसके एक दो नम्मर एक्स रहा हो इसलिए नहीं हो या फिर किसी और पोस्ट में सेलेक्ट हो गया हो जी ज मेडिकल रहा है सरे मेडिकल नहीं दो जहां भी हो जैनल क्या कहना चाहते हैं चैनल को हरूइज की बारे में आपके चैनल के लिए कहना चाहता हूं कि जो मेरे लोग इसको देख रहे हैं इस चीज को जो भी हो सकता है आप इसको शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इसमें आप कंडेक्ट कंडेक्ट जो बहुत अच्छा डालते हैं, मैं इसको देखता हूं, तो यह बहुत सपोर्ट होल है, जो कॉंपटिसी तेजरी कर रहे हैं, जो शामन लोग हैं, जो पता नही ही बहुत बेनिफेट है, तो इस वेरी गुट, जी थैंक यू सर, आलवेश्ट